So welcome friends in my channel. My name is Rahul as you know and today we are going to learn special time word. जैसा कि अभी तक हमने should, should have, would, would have इनको हमने पढ़ लिया है। इसके साथ साथ हमने मे हैव, माइट हैव और मस्ट हैव भी पढ़ा है। सो, अगर अब मैं बात करूँ नेक्स्ट टाइम वर्ड जो स्पेशल टाइम वर्ड हम पढ़ने जा रहे हैं दोस्तों वो है आपका कुड और कुड हैव. तो दोस्तों अगर मैं बात करूँ कुड और कुड हैव की तो ये कुड और कुड हैव क्या होते हैं, चलिए आइए उस पर बात करते हैं। अगर मैं बात करूँ दोस्तों कुड की, तो जैसा कि आपने अभी तक विल और वुड पढ़ा होगा, आपने अगर विल और वुड पढ़ लिया है तो आपने उसमें देखा होगा कि विल आपका क्या था, विल था आपका फ्यूचर का टाइम वर्ड। उसी तरह से वुड ने क्या किया, वुड ने भी आपका फ्यूचर ही बोला, लेकिन स्पेशल टाइम वर्ड था तो उसने क्या करा, उसने किया रिस्पेक्ट दिया उसने। तो वहीं आपका कैन जो होता है वो होता है पावर इन फ्यूचर, मीन्स वो फ्यूचर में पावर की बात करता है। उसी तरीके से दोस्तों जो ये कुड है, ये कुड भी पावर को ही शो करता है फ्यूचर में, लेकिन इसमें होता है रिस्पेक्ट। अब रिस्पेक्ट से क्या मतलब है दोस्तों, अब आते हैं उस पर। जैसे कि अगर मैं कैन की बात करूं या कुड की बात करूं तो कैन से कुड बना, विल से वुड बना। तो अगर आपको याद होने में कोई दिक्कत हो तो आप ऐसे याद कर सकते हैं, विल से वुड बना तो वुड ने क्या किया, रिस्पेक्ट दिया और फ्यूचर को ही बोला। उसी तरह से कैन से क्या बना, कैन से बना कुड, और कुड भी क्या करेगा, रिस्पेक्ट देगा फ्यूचर में। तो कुड का देखिए ऐसा कुछ नहीं है कि कैन, जैसे मैंने आपसे कहा था कि विल की जगह पे आप वुड यूज़ कर सकते हो, वुड की जगह पे विल यूज़ कर सकते हो, बट जहाँ पे आप बड़े को, किसी बड़े को रिस्पेक्ट देते हो वहाँ पे आपको वुड ही यूज़ करना पड़ता है। उसी तरीके से जहाँ पे आप कैन से बोल रहे थे, अगर आपको वहाँ सामने वाले को रिस्पेक्ट दे करके कुछ पूछना है तो आप वहाँ पे कैन नहीं यूज़ करेंगे, आप वहाँ पे यूज़ करेंगे कुड को। अब कैसे उसे समझते हैं, जैसे कई सारे, अगर मैं एग्जाम्पल्स की बात करूँ तो कई सारे एग्जाम्पल्स आपको मिल सकते हैं। जैसे कई बार आप अपने टीचर से पूछते हैं कि सर क्या आप मुझे ये क्वेश्चन समझा देंगे, सर क्या आप मुझे ये क्वेश्चन समझा देंगे। तो एक तो हो गया समझा देंगे, या आप कहते हैं क्या आप मुझे ये क्वेश्चन समझा सकते हैं, सर अगर आपके पास टाइम हो तो क्या आप मुझे ये क्वेश्चन समझ, समझा सकते हैं। तो यहाँ पे आप पावर की बात कर रहे हो, ऐसा नहीं है अगर वो आपके टीचर है तो जाहिर सी बात है कि उन्हें वो क्वेश्चन का आंसर आता होगा, बट आपने पावर में इसलिए पूछा कि हो सकता है उन्हें टाइम की प्रॉब्लम हो, हो सकता है उस समय वो उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के मूड में ना हो, या कोई भी रीज़न हो सकता है। तो आपने क्या किया, आपने पावर में पूछा कि क्या आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करवा सकते हैं। तो यहाँ पे आप ये नहीं पूछेंगे कैन यू प्लीज़, तो आपने क्या कहा दोस्तों, आपने कहा could you please solve this question. तो ये आपने क्यों कहा दोस्तों, कुड क्यों लगाया आपने, क्योंकि आप अपने बड़े से बात कर रहे हैं, मीन्स आप किसी ऐसे इंसान से बात कर रहे हैं जो आपसे बड़ा है और आप उसे क्या कर रहे हैं, रिस्पेक्ट दे करके पूछ रहे हैं। तो आपने क्या कहा, आपने ये नहीं कहा कि कैन यू प्लीज़, आपने क्या कहा दोस्तों, आपने कहा कुड यू प्लीज़.
सो दोस्तों ये था आपका Could. अब इसके एक दो एग्जाम्पल और समझते हैं दोस्तों, ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए। तो मैंने आपको एग्जाम्पल ले लिया, जैसे कि मैंने आपसे कहा कि क्या आप मुझे, या कभी आप अपने फादर से जब बात करते हो तो आप अपने फादर से क्या कहते हैं, पापा क्या आप मुझे सौ रुपये दे सकते हैं? पैसे तो है ना उनके पास, ऐसा तो नहीं है पापा नील है, पापा के पास पैसे हैं, लेकिन कैन यू नहीं बोलेंगे। आप कभी भी अपने पापा से ये नहीं बोलते हैं पापा क्या मुझे तो पैसा दे सकता है। आप बोल के देखिए, आपके पापा पैसे तो नहीं देंगे लेकिन दो जूते अलग से मार देंगे आपको। तो कहने का मतलब क्या है, आप रिस्पेक्ट दे करके पूछते हैं। तो वो आपने क्या कहा, Could you, तो आपने क्या कहा, could you please give me hundred rupees. तो आपने ये Could क्यों यूज़ किया दोस्तों, क्योंकि अब आप मांग रहे हैं सौ रुपये और ये जो सौ रुपये मांग रहे हैं आप ये किसी बड़े से मांग रहे हैं। तो आपने कहा could you please give me hundred rupees. अगर यही आप किसी छोटे से कहते हैं तो आप ये नहीं कहते हैं क्या तुम मुझे दे सकते हो, वो आप क्या कहते हैं, भाई पैसे दे सकता है। आप अपने दोस्तों से बात करते हैं तो आप ये नहीं कहते हैं क्या आप, क्या तुम मुझे, क्या आप मुझे पैसे दे सकते हो। आप अपने दोस्तों से कभी आप करके बात नहीं करते हैं, आप रिस्पेक्ट नहीं देते हैं। आपने क्या, आप क्या कहते हैं सीधे, आप कहते हैं यार मुझे दस रुपये दे सकता है, यानी आप रिस्पेक्ट नहीं दे सक देते हैं। तो आप क्या कहते हैं, can you give me ten rupees. आपको प्लीज़ लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो कहने का मतलब क्या है, Could you please अगर नहीं भी लगाते आप सीधे भी बोल सकते हैं could you give me hundred rupees, could you solve this question. तो प्लीज़ की ज़रूरत नहीं, प्लीज़ मैंने थोड़ा सा एक सेंटेंस को और इंटरेक्टिव करने के लिए मैंने प्लीज़ वर्ड को यूज़ करा है। सो, ये था दोस्तों Could, जो कि हमने पावर इन फ्यूचर यूज़ किया, जैसे विल का वुड हुआ और साथ में क्या किया इसने, रिस्पेक्ट दिया। अब दोस्तों देखिए इसके साथ एक्शन की फॉर्म कौन सी आनी है, फर्स्ट फॉर्म ही आनी है। रीज़न मैंने आपको पहले भी बताया, डिड के केस में सेकंड फॉर्म को याद करेंगे हम और have has के केस में थर्ड फॉर्म, बाकी सब जगह फर्स्ट। तो Could के साथ भी कौन सी फॉर्म आई, फर्स्ट फॉर्म आई। तो होप दोस्तों आपको ये समझ में आ गया होगा कि Could कहाँ पे यूज़ होता है, कैन की जगह पे यूज़ होता है, लेकिन यहाँ पे ये रिस्पेक्ट देता है। अच्छा दोस्तों एक बात मैं आप लोगों से और कहना चाहूँगा, Could का एक यूज़ और होता है, बट वो मैं इस लेक्चर में, इस वीडियो में नहीं बताऊंगा। रीज़न है अगर मैं आपको इस वीडियो में उस यूज़ को बताऊंगा तो आप वो कंफ्यूज हो जाएंगे उस यूज़ से, तो वो मैं आपको अलग से एक वीडियो में बताऊंगा जिसमें मैं आपको मे, माइट, मस्ट के बारे में भी कुछ और डिटेल देना चाहता हूँ। सो, एक वीडियो और है इसका Could का, बट अभी के लिए आपको इतना समझना जरूरी है कि Could कहाँ पे आ रहा है आपका रिस्पेक्ट देने के लिए, कहाँ पे, फ्यूचर में, और कैन की जगह पे आता है। और आना फर्स्ट फॉर्म ही है क्योंकि यहाँ पे ना तो हैव है सही है और ना ही ये डिड है। अब दोस्तों दूसरा बात करते हैं, मैंने जैसा कि लिखा है यहाँ पे लिखा है मैंने Could have. अब दोस्तों Could have की अगर मैं बात करूँ तो जैसा कि आप देख सकते हैं Could have, अब इसके साथ देखिए Could के साथ दोस्तों हैव लगा हुआ है, और अभी तक हमने क्या पढ़ा है, जिस भी टाइम वर्ड के साथ हैव लग जाता है वो टाइम वर्ड को कहाँ ले जाता है, पास्ट में। यानी Could have कहाँ का टाइम वर्ड है? ये है आपका पास्ट का टाइम वर्ड। अच्छा दोस्तों, ये पास्ट का टाइम वर्ड है, ये बात आपको समझ में आ गई क्योंकि Could have है ये। प्रॉपर टाइम वर्ड क्या है? ये Could have है जो कि पास्ट का टाइम वर्ड है। और पास्ट में भी क्या करेगा ये? पावर को ही बताएगा। जैसे शुड ने क्या किया था? Should have हो गया था उसका पास्ट और उसने अपना काम नहीं छोड़ा था, उसने अपना काम वही किया जो वो कर रहा था। शुड क्या कर रहा था? शुड कर रहा था एडवाइस, तो उसने पास्ट में भी एडवाइस ही किया। उसी तरह से Could क्या कर रहा था? पावर, तो इसने भी क्या किया? पावर ही बताया। लेकिन पावर कहाँ पे बताया दोस्तों? ये बताया इसने पास्ट में। तो डिफरेंस किस चीज़ का है? सिर्फ पास्ट का आ जाता है जब किसी भी टाइम वर्ड के साथ हैव जुड़ जाता है। तो पावर इन पास्ट की जब आप बात करोगे, पावर इन फ्यूचर जब भी चल रहा है तो एक्शन की फर्स्ट फॉर्म आ रही है और Could आ रहा है और कैन आ रहा है, और Could रिस्पेक्ट के लिए। और Could have कब आ रहा है? जब पास्ट की बात हो रही है और पास्ट में भी पावर की। तो जब पावर इन पास्ट की बात करोगे तो आप Could have को यूज़ करोगे। इसके साथ एक्शन की फॉर्म कौन सी आती है दोस्तों? इसके साथ आती है थर्ड फॉर्म। क्यों? क्योंकि हैव दिख रहा है आपको सामने, आप देख सकते हैं कि Could के साथ क्या लगा हुआ है, हैव लगा हुआ है। अब इसके भी दोस्तों कुछ एग्जाम्पल समझते हैं जिससे कि आप इजीली Could have को भी समझ सकें। अब अगर दोस्तों मैं एग्जाम्पल की बात करूं तो कई बार ऐसे काम होते हैं जो हम कर सकते थे पर नहीं कर पाए हो किसी रीज़न से। जैसे आपका एग्ज़ाम हुआ, उसके बाद आप काफ़ी रोए एग्ज़ाम के बाद कि आपका एग्ज़ाम अच्छा नहीं हुआ। तो कई बार घर वाले कहते हैं, यार अब क्या फ़ायदा रोने का, तुम पहले तैयारी कर सकते थे, तुमने पहले तैयारी क्यों नहीं की, तुम ऐसा कर सकते थे। जैसे मैंने आपसे बोला, आपने कहा मेरा एग्ज़ाम अच्छा हुआ नहीं, मैंने आपसे कहा आपको अरिहंत की बुक से, आपको अरिहंत की बुक से आप पढ़ सकते थे, आप अरिहंत की बुक से पढ़ सकते थे। आपने कहा मेरे पास बुक्स नहीं थी, मैं कहाँ से पढ़ता। मैंने कहा तुम मुझसे बुक्स लेकर के पढ़ सकते थे, यानी मैं पावर की बात कर रहा हूँ कि तुम मुझसे ले सकते थे बुक्स। सो मैंने क्या कहा, you, you could have, you could have borrow, you could have borrowed books. आप बुक्स ले सकते थे, उधार ले सकते थे बुक्स। या इसकी जगह पे मैं आपसे कहता हूँ, मैंने आपसे कहा मैं आपके यहाँ आया, आपने मुझे चाय तक नहीं पिलाई। आपने कहा सर ऐसा था कि मेरे घर पे चाय पत्ती नहीं थी। मैंने आपसे कहा अगर आपके घर पे चाय पत्ती नहीं थी तो आप चाय पत्ती मांग सकते थे पड़ोसियों से। तो मैंने क्या कहा आपसे, you could have asked for tea.
आप चाय पत्ती मांग सकते थे। तो मैंने ये क्या बोला, ये बोला मैंने Could have से, क्योंकि इसकी पावर थी आपके पास, आप इस काम को कर सकते थे लेकिन आपने नहीं किया। तो जहाँ पे भी आप बात करते हैं पावर की, मैंने आपसे बोला आप स्कूल क्यों नहीं आए कल, आप स्कूल क्यों नहीं आए, आपने कहा सर गाड़ी पंचर थी, मेरी साइकिल पंचर थी। मैंने आपसे कहा साइकिल पंचर थी, आप ऑटो से आ सकते थे, आप ऑटो से स्कूल आ सकते थे। तो मैंने आपसे क्या कहा, you could have, you could have come. देखिए अब कम की जो तीनों फॉर्म्स होती हैं दोस्तों वो होती है कम, केम, कम। तो थर्ड फॉर्म क्या आ गई, you could have come by auto. तो दोस्तों इस तरीके से हमने क्या यूज़ किया, एक तो यूज़ किया Could और दूसरा यूज़ किया Could have. तो Could have कहाँ का टाइम वर्ड है, ये है आपका पास्ट में पावर का। तो कहने का मतलब क्या है, इसके नेगेटिव दोस्तों हम वैसे बनाते नहीं हैं, अगर आप बनाना भी चाहे तो you couldn't have done it कह सकते हो, बट मेन चीज़ है कि इसका नेगेटिव बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती कि तुम ऐसा नहीं कर सकते थे, क्योंकि ये कोई सेंटेंस का मीन नहीं होता। इसका मतलब, कहने का मतलब है कि इसकी कोई मीनिंग नहीं होती है। ये आप ज़बरदस्ती अगर बनाना चाहें तो आप बना सकते हैं, उसमें कोई इशू नहीं है, बट इसकी कोई मीनिंग नहीं होती। आप किसी से ये नहीं कहते हैं तुम ऐसा नहीं कर सकते थे। नॉर्मली हम कहते हैं तुम ऐसा नहीं करना चाहिए था, हम कह सकते हैं, बट तुम ऐसा नहीं कर सकते थे, ये एक इसका कोई सेंस नहीं बनता है। फिर भी कहीं पे ऐसी कोई ज़रूरत पड़ती है तो आप बना सकते हैं, उसमें ऐसा कोई बड़ा इशू नहीं है। तो Could have आपको होप समझ में आ गया होगा कि कहाँ पे आता है, पास्ट में जब भी आप पावर की बात करते हैं, और जब आप बात करते हैं फ्यूचर में पावर की तो वहाँ पे आपने यूज़ किया या तो Could या कैन। सो इसी के साथ दोस्तों इस वीडियो को मैं भी बाइंड अप करना चाहूँगा और होप आपको समझ में आ गया होगा कि Could और Could have क्या है। और नेक्स्ट वीडियो जब भी आएंगी उसमें मैं Could का आपको एक यूज़ और बताऊंगा, मैंने जैसा कि आपसे कहा है, और मे माइट मस्ट का भी मुझे आपको एक यूज़ और बताना है। तो वीडियोस के साथ दोस्तों बने रहिएगा ताकि आपका एक भी वीडियो मिस ना हो और आप कोई भी ऐसा टाइम वर्ड या कोई भी ऐसी चीज़ मिस ना करें जो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में या आप किसी भी एग्ज़ाम में आपको या स्पीकिंग के मामले में भी आपको दिक्कत ना हो। क्योंकि स्पोकन english में ये जो बेसिक आपको सिर्फ डायरेक्टली यूज़ बता रहा हूँ मैं, ये आपको बहुत हेल्पफुल रहेगा और आपको बहुत काम आएगा। सो, इसी के साथ दोस्तों मैं आप लोगों से विदा लेना चाहूँगा और hope you will like this video, and if you like the video then please subscribe the channel and share with your friends also, and don't forget to press the bell icon so that you guys can get the notification of my video and you guys can get all my videos without any problem. So by this I would like to say thanks for watching the video.